नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं संदीप बिश्नोई और आप देख रहे हैं Agriculture Farming YouTube channel, जिसमें सभी साथियों का एक बार पुनः स्वागत है। रोज़ाना हम आपको मंडियों के भाव हैं वो वीडियो के माध्यम से दे देते हैं। कॉटन सिटी सूरतगढ़ से भी आपको कॉटन के लाइव भाव मिल रहे हैं, लेकिन पिछले 5-7 दिनों से मंडी प्रशासन ने हमें, यानी कि जो सरकारी कर्मचारी होता है, मंडी सेक्रेटरी या मंडी सचिव, उसने हमें वीडियो बनाने के लिए मना कर दिया है कि आप मंडी की लाइव वीडियो नहीं बना सकते। इसलिए मैं आपको, अ, ट्रॉलियों की फ़ोटो, कॉटन की फ़ोटो या कोई पुरानी वीडियो को, अ, यूज़ करके उसमें वॉइस डाल के आपको तत्कालीन भाव है वो दे रहा हूँ। और शाम के टाइम हम डेली चर्चा करते हैं कि सुबह आपकी कॉटन की फसल है उसमें तेज़ी मंदी क्या कुछ रहेगी, अब के आंकड़े के अनुसार, अब की खड़ के मुकाबले के अनुसार, और अब वर्तमान समय में बिनोले तेल क्या रेट चल रहे हैं और यूएस डॉलर और कॉटन अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्या कुछ चल रही है, इन सारी चीज़ों का एक विश्लेषण करके हम आपको एवरेज तेज़ी मंदी है वो बता देते हैं। लेकिन क्या है कि कभी कभार आंकड़ा बिगड़ जाता है रात को, तो सुबह देखने को हमें कुछ और ही मिल-, मिलता है। ऐसा आज तक एक बार हुआ है, रोज़ रोज़ नहीं होता। देखो कभी ऐसा हो जाता है क्योंकि हफ्ते में रोज़ रोज़ मंगलवार नहीं आते। आंकड़े एक बार ऊपर नीचे हुए तो सुबह मार्केट में भाव भी ऊपर नीचे हो जाते हैं। लेकिन बहुत से साथियों के ये कमेंट आते हैं कि सर यूएस कॉटन में इतनी ज़बरदस्त तेज़ी आसमान को छू रही है, फिर भी हमारे भाव क्यों नहीं हमें अच्छे मिल रहे हैं। देखो यूएस कॉटन के जो अच्छे भाव हैं लेकिन हमें अच्छे भाव नहीं मिल रहे हैं, उसका रीज़न ये है कि एक क्विंटल कॉटन में 30 किलो बिनोले और 70 किलो मान के चलो आप है, 30 किलो कॉटन और 70 किलो बिनोले आप या खड़ मान के चलो, तेल मान के चलो, तो ये आंकड़ा रुई तो 30 ही किलो ही, अगर रुई के रेट बढ़ते हैं तो वो महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि एक क्विंटल में से जो मटेरियल 70 किलो निकलता है उसके रेट भी बढ़ने ज़रूरी हैं। तो सारी चीज़ों पे निर्भर करता है हमारे मंडी भाव। तो यूएस कॉटन के अनुसार अकेला निर्भर नहीं करता, सारे साथियों को मैं बता दूं, लेकिन भारतीय बाजार, खड़, अंतर्राष्ट्रीय बाजार, यूएस कॉटन, इनमें से किसी एक चीज़ में अगर डाउन रहेगा, मंदा रहेगा, तो 100 टक्का बाजार मंदा होगा। लेकिन इनमें से अगर सारे ऊपर है, एक डाउन हुआ तो बाजार मंदा होगा, लेकिन ये सारे ऊपर चढ़े हुए हैं तो भी हमें अच्छे भाव नहीं मिल रहे। उसका रीज़न ये है किसान अब तक जागरूक नहीं है। हम ये चाहते हैं किसान ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक हो और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी वीडियो बना के शेयर करें। यानी कि जैसे ही आप अपनी बाज़ार में जाते हैं ट्रॉली लेके, तो वहाँ अपनी ट्रॉली की एक वीडियो बना के शेयर करते रहें, तो सारे किसान साथी हैं वो धीरे-धीरे जागरूक होने शुरू हो जाएंगे। और कितने को रोकेंगे, मुझे मंडी प्रशासन रोका है लेकिन सारे किसान को नहीं रोक सकते, इसलिए सारे किसान साथी हैं वो मंडी में आके लाइव होने की कोशिश करें।
तो चलिए साथियों, आज हम बात कर लेते हैं पहले हमारे नज़दीक की जो मंडियों में नरमा बिका है और महाराष्ट्र में आज रिपोर्ट आ रही है दस हज़ार रुपये नरमे बिकने की, सॉरी ग्यारह हज़ार की रिपोर्ट आ रही है। तो सारे साथियों को मैं बता दूं, सबसे पहले रावड़ा मंडी में, रावड़ा मंडी में जो आज नरमा बिका है दस हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये ऊपर में और डाउन में बिका है चौरानवे सौ रुपये। अगर हम बात करें रावड़ा में सरसों की, तो सरसों बिकी है छियासठ सौ पचहत्तर रुपये से लेके तिहत्तर सौ चालीस रुपये तक। हम आगे चर्चा करेंगे आगे अपनी फसलों में तेजी मंदी क्या रहेगी, यानी कि 2 फरवरी को कॉटन की फसल में तेजी मंदी क्या रहने की संभावना है, उस पर भी हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो मूंग बिका है जी सत्तावन सौ रुपये डाउन में, ऊपर में बिका है तिरसठ सौ पचपन रुपये। अब हम बात कर लेते हैं जी राइस नगर मंडी का। राइस नगर में मूंग बिका है पचास, पाँच हज़ार पचास रुपये से इकसठ सौ इक्यावन रुपये तक। ग्वार बिका है पाँच हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये से लेके बासठ सौ अस्सी रुपये तक और सरसों बिकी है अड़सठ सौ छब्बीस रुपये से लेके इकहत्तर सौ चालीस रुपये तक। गेहूं बिकी है जी उन्नीस सौ रुपये से लेके उन्नीस सौ नब्बे रुपये तक। चना बिका है पैंतालीस सौ इकतीस से पैंतालीस सौ इकतीस, यानी कि एक ही ढेरी बिकी है। नरमा बिका है सतानवे सौ दो रुपये से लेके दस हज़ार पाँच सौ पैंतीस रुपये तक, यानी कि नरमा है वो अपने राइस नगर मंडी में शानदार भाव आपको देखने को मिलेंगे। बात कर लेते हैं जिला मुख्यालय गंगानगर की। गंगानगर में गेहूं बिकी है जी आपकी इक्कीस सौ पचास रुपये और नया ग्वार बिका है छप्पन सौ से लेके छः हज़ार पंद्रह रुपये तक। पुराना ग्वार बिका है पाँच हज़ार नौ सौ सोलह से लेके पाँच हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपये तक, मात्र तीस क्विंटल की एक डेयरी। चना बिका है चौवालीस सौ पचपन से लेके छियालीस सौ बारह रुपये तक, सत्तर क्विंटल। सरसों बिकी है जी बासठ सौ पचपा पचास रुपये से सात हज़ार बासठ रुपये तक, तीन सौ पचास है क्विंटल। मूंग बिका है जी अड़तालीस सौ इकतालीस रुपये से लेके तिरसठ सौ इक्यावन रुपये तक और नरमा बिके आठ हज़ार नौ सौ इकहत्तर रुपये से दस हज़ार चार सौ बयासी रुपये तक, बाईस सौ क्विंटल नरमा। अब हम बात कर लेते हैं हरियाणा की ऐलनाबाद मंडी की। तो हरियाणा की ऐलनाबाद मंडी में नरमा बिका आपका दस हज़ार चौंसठ रुपये, डाउन में बिका अट्ठानवे सौ रुपये। सरसों बिकी है छः हज़ार सात सौ बयालीस रुपये, डाउन में बिकी है पैंसठ सौ रुपये। चना बिका है चार हज़ार पाँच सौ पचास, ग्वार ऊपर में बिका है पाँच हज़ार नौ सौ रुपये, डाउन में बिका है पचपन सौ रुपये। नया मूंग बिका ऊपर में बाट मूंग बिका बासठ सौ रुपये, डाउन में बिका है छियालीस सौ रुपये, यानी कि छियालीस सौ से लेकर बासठ सौ तक बहुत बड़ा अंतर होता है। गेहूं बिकी है दो हज़ार इक्कीस से दो हज़ार पचास रुपये तक। काला तिल बिका है दस हज़ार सात सौ रुपये और मूंगफली बिकी है पैंतीस सौ रुपये से लेके चौवालीस सौ रुपये तक। आज जिन मंडियों में दस हज़ार प्लस नरमा रहा है उनमें अबोहर मंडी दस हज़ार एक सौ चालीस, सिरसा मंडी दस हज़ार सौ रुपये, ऐलनाबाद मंडी दस हज़ार तिरपन रुपये, रावतसर मंडी दस हज़ार दो सौ बाईस रुपये, गंगानगर दस हज़ार चार सौ बयासी, पीलीबंगा दस हज़ार चार सौ पैंतीस, अनूपगढ़ दस हज़ार आठ सौ, रायसीनगर दस हज़ार पाँच सौ पच्चीस और संगरिया नरमा दस हज़ार दो सौ चालीस, गोलूवाला नरमा दस हज़ार पाँच सौ साठ।
और महाराष्ट्र के अकोट मंडी में आज 11,000 नरमा बिका है, यूट्यूब पे कमेंट आया है। और गैसिंगपुर में एक किसान भाई ने कमेंट किया कि गैसिंगपुर में भी 11,000 बिका है। अब आपको जस गैसिंगपुर से कोई किसान भाई जुड़ा है तो ज़रूर बताएं। अब हम बात कर लेते हैं सादुलशहर मंडी की। सादुलशहर मंडी में जी नरमा बिका है आज अपना दस हज़ार दो सौ रुपये तक, डाउन में बिका है चौरानवे सौ रुपये से। देसी कपास बिकी है सात हज़ार से लेके पचहत्तर सौ रुपये तक। ग्वार बिका है तिरपन सौ रुपये से लेके छः हज़ार इक्यावन रुपये तक। मूंग बिका है पचपन सौ लेके इकसठ सौ रुपये तक और गेहूं दड़ा बिका है जी दो हज़ार उनतीस रुपये तक। हम बात कर लेते हैं मुख्य मेरे कॉटन सिटी सूरतगढ़ से मेरे ही शहर की, तो नरमा बिका है जी चौरानवे सौ रुपये से लेके दस हज़ार तीन सौ पाँच रुपये तक। ग्वार बिका है सत्तावन सौ इकसठ से लेके पाँच हज़ार नौ सौ इक्यानवे रुपये और गेहूँ बिकी है उन्नीस सौ पचास रुपये। तो ये आज के जो अपने पास मुख्य मंडियों के भाव थे वो ये है। अब हम बात कर लेते हैं कि 2 फरवरी 2022 को कॉटन सिटी सूरतगढ़ या अन्य जो अपनी मंडियां हैं उनमें भाव क्या कुछ रह सकता है। तो सारे साथियों को मैं बता दूं, कॉटन सिटी सूरतगढ़ से मैं आपको डेली लाइव भाव दे देता हूं और आने वाले समय में तेज़ी मंदी क्या रहती है उस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। लेकिन आज जो आपने भाव देखे हैं 1 फरवरी 2022 को, 2 फरवरी 2022 को वो भाव हमें नहीं मिलेंगे। देखो नरमा कहीं ना कहीं डाउन होगा, क्योंकि आज जो शानदार तेजी 11,000 वाली हमने देखी है उसके कारण सुबह बाजार में ट्रॉलियां ज़्यादा आएंगी और किसान के साथ आप ये मान के चलो सुबह चार सौ बीस होने वाली है। क्योंकि हमें मंडी में लाइव वीडियो बनाने के लिए मना किया तो उसका रीज़न भी तो यही है ना कि आज जो तेज़ बिका अब कल मंदा बिकेगा नरमा। कल मेरा मानना ये है कि जिन मंडियों में आज दस हज़ार आठ सौ रुपये बिका है उनमें कल दस हज़ार पाँच सौ से भी डाउन होगा। बाकी कुछ भी हो सकता है। मेरा जो मानना है वो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ, मेरा जो अनुमान है वो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। बाकी आप अपना सह विवेक से, सह निर्णय से जो भी आप डिसीजन लें भाई वो देख लें आप अपने विचार के अनुसार। लेकिन जो मेरा मानना है कि सुबह आपकी कॉटन की फसल में अब के आंकड़े के अनुसार तेज़ी नहीं रहेगी। आप ये देखें कि आज दस हज़ार आठ सौ रुपये तक अपने राजस्थान में बिक चुका है तो सुबह ग्यारह हज़ार बिकेगा, लेकिन सुबह ग्यारह हज़ार नहीं बिकेगा। जो मेरे पास अब तक रिपोर्ट है उसके अनुसार, और अब समय हो चुका है रात के दस बज के अट्ठाईस मिनट, सॉरी आठ बज के अट्ठाईस मिनट। तो आठ बज के अट्ठाईस मिनट तक मेरे पास जो रिपोर्ट है उसमें यही है कि आपका कॉटन की फसल है उसमें तेज़ी बिल्कुल भी कहीं मुझे नज़र नहीं आ रही है।
अब हम बात कर लेते हैं ग्वार और सरसों। सरसों में सौ पचास रुपये ज़रूर तेज़ी है, लेकिन आज कोई तेज़ी दर्ज नहीं हुई है किसी भी मार्केट में। सरसों ग्वार के वही भाव पड़े हैं जो पिछले काफ़ी दिनों से चले आ रहे हैं। सौ पचास रुपये ऊपर नीचे सौ पचास रुपये हो रहा है, वो अलग बात है। हालांकि सरसों में दो सौ तीन सौ रुपये तक हमें तेज़ी देखने को मिली है पिछले कुछ दिनों में, लेकिन अब वर्तमान समय में पिछले दो तीन दिनों से भाव हैं वो टिके हुए हैं। जीरे के भाव में तेज़ी है, मूंगफली के भाव में तेज़ी है, लेकिन सरसों के भाव की अगर हम बात करें, अगर एनसीडेक्स में हमारी सरसों को शामिल कर लिया जाता है तो हमें ज़रूर कहीं ना कहीं उसका बेनिफिट मिलेगा और सरसों में एक शानदार भाव हमें देखने को मिलेगी। अगर सरसों को एनसीडेक्स में शामिल नहीं होता है तो मेरा मानना यह है कि सौ टका आपकी सरसों है वो आने वाले सीजन में डाउन बिकेगी। अगर डाउन कैसे बिकेगी उसके लिए आप मेरे एग्रीकल्चर फार्मर Facebook page से जुड़े, उस पर हम लाइव चर्चा करते हैं, रात को तकरीबन घंटा डेढ़ घंटा किसानों से चर्चा करते हैं, तो उसमें आपको सारी जानकारी है वो मिल जाएगी। तो चलिए साथियों, इस वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं और मिलेंगे जल्द एक नई वीडियो में सुबह आपके साथ। सुबह आपको नौ बजे हम बता देंगे, प्रॉपर आपको ये बता देंगे कि आपके आज मंडी में तेजी मंदी क्या कुछ रहती है, क्योंकि अभी पूरी रात पड़ी है, पूरी रात तक दस से पंद्रह घंटे पड़े हैं। इन दस पंद्रह घंटों में कुछ भी हो सकता है, अ, सब कुछ संभव है, आंकड़े डाउन भी हो सकते हैं, आंकड़े चढ़ भी सकते हैं। तो आप बाजार जाने से पहले सुबह नौ बजे वाली वीडियो हमारी ज़रूर देखें, जिसमें आपको फुल फाइनल जानकारी मिलेगी तेजी मंदी। तो चलिए साथियों, इस वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूं। मिलेंगे सुबह आपसे फिर एक नई वीडियो में। तब तक जय जवान जय किसान। सारे साथियों को शुभ रात्रि।